राधा राधा जी सभी को, मेरे जो भी यूट्यूब फैमिली है। देखो ये कितने प्यारे लग रहे हैं ना बनने के बाद, और कैसे बनाए हैं वो तो आ, आगे देखेंगे ही वीडियो में आप। ये सच्ची में कबाड़ से जुगाड़ है। देखो ये पत्थर है ना, जो कुछ रेनू लेके आई इनमें एक दो, और कुछ मैं लाई हूँ उठा के रोड से। मतलब ये देखो जो घर में कबाड़ निकलता है वो तो इस्तेमाल करते ही करते हैं, जो बाहर से भी उठा कर ले आते हैं, ऐसे होते हैं कबाड़ से जुगाड़ करने वाले। तो इन पर वाइट पेंट करके धूप में सुखा दिया था थोड़ी देर, ताकि मिक्स मैच ना हो। और ये बीस रुपए की शीशी आती है एक कलर की, आप जो किताबों वाली दुकान है उसमें मिल जाती है इजीली बिल्कुल। और इससे अब मैं इनका थोड़ा सा आगे का सिरा छोड़ के इन्हें बाकी को सभी को रेड कर दिया, कुछ को येलो करूँगी। तो दो कलर में मैं बना रही हूँ इनको, आप चाहे तो कैसा भी कलर में बना सकते हैं, पर येलो और रेड के साथ ब्लैक का कॉम्बिनेशन थोड़ा ठीक लगता है, तो इसलिए मैंने इनको इस तरह बना दिया है। ये इनका रेड जो बनाया ये बैक साइड है, और जब ये ब्लैक बनाऊंगी इधर इनका बनेगा फेस। तो ये जी हाँ, मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ दिवाली तक अपना घर garden सब सजा के तैयार कर दूँ, क्योंकि मैं धीरे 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 लगी हुई हूँ काम में, और दिवाली तक सब तैयार हो जाएगा। बल्कि दिवाली तक क्या आप भी लग जाइए अभी से करने में, क्योंकि जो नवरात्रि आते हैं ना तभी से फेस्टिवल शुरू हो जाते हैं, और फिर एक साथ सारा काम हो नहीं पाता। फिर ऐसा लगता है कि काम ज़्यादा है और समय कम है, फिर पूरा दिन पूरा दिन लगे रहो तो थक भी जाता है इंसान। तो इससे तो ऐसा है कि अभी थोड़ा थोड़ा करना शुरू कर दीजिए। तो अभी मैं कंटिन्यू लगी हूँ garden में, और ये कुछ DIY, कभी समय मिलता है तो DIY कर लेती हूँ, कभी समय मिलता है तो garden की साफ़ सफाई कर देती हूँ। बस ऐसे ही लगी हुई हूँ थोड़ा थोड़ा करने में। अब बस रूम्स की सफाई चलने वाली है, क्योंकि अब एक एक करके अलमीरा बेड वगैरह सब साफ़ कर दूँगी तो तो उससे होगा क्या कि जब ज़्यादा बिजी टाइम आएगा तो बिल्कुल ऊपर ऊपर का काम रह जाएगा, जैसे डस्टिंग कर दो अच्छी सी ये। लेकिन जो अंदर की क्लीनिंग होती है कि पूरा डीप क्लीनिंग कह सकते हैं आप, पूरा बेड का सामान निकाल के उसको क्लीन करके लगाना है, अलमीरा का सामान निकाल के उसको क्लीन करके लगाना है, तो वो, वो मैं अब धीरे धीरे शुरू कर रही हूँ।
और बातों बातों में देखो इन्होंने कितना सुंदर सा। और जब हम छोटे थे, अभी तो नहीं दिखते हैं ये, गांव में तो अभी भी दिख जाते हैं या खेत की साइड दिख जाएंगे अभी भी आपको। इनको फेल पास बोलते थे पहले, हाथ पे रख के वो उड़ाते थे इनको कि उड़ जाएगा तो फेल हो जाएंगे और नहीं उड़, नहीं उड़ जाएगा तो पास हो जाएंगे, नहीं उड़ेगा तो फेल हो जाएंगे, ऐसा बोलते थे बच्चे। हम भी बोलते थे, हमारे बच्चों ने तो नहीं देखा है क्योंकि गांव में इतना ज़्यादा रहे नहीं है और यहाँ पे भी खेत वेत में तो जाते नहीं, तो इसलिए। लेकिन बच्चे जानते हैं, इंग्लिश में इसको बोलते हैं ladybug, और हम तो फेल पास ही बोलते थे पहले इसको। और ये बड़े ही प्यारे लगे। मैं काफ़ी दिन से सोच रही थी कि मैं इन्हें garden के लिए बनाऊं क्योंकि ये बड़े अच्छे लगते हैं पौधों में रखे हुए। और अब जब मैं अपना garden सजाऊंगी तो ये मैंने पहले ही बना के रख दिए हैं, और जब garden दिवाली के लिए तैयार होगा तो ये उसकी शोभा बढ़ाएंगे। और अगर और कुछ बनाऊंगी वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो लीजिए जी, वाइट कलर से इनकी आंखें भी बना दी हैं, और आंखें मैं बना रही हूँ जो ये रबड़ होती है ना उससे, ताकि बिल्कुल गोल बने। तो ये आंखें भी बना दी हैं और इसमें बनने के बाद कितने क्यूट लग रहे हैं ये। ऐसा लग रहा है कि इन्हें तो अंदर कहीं यहीं सजा लो, किसी प्लेट वगैरह में रख के टेबल पे ही रख लो, इतने प्यारे लग रहे हैं। लेकिन ये मैंने garden के लिए ही बनाए तो वहीं लगाऊंगी। अभी तो फ़िलहाल मैंने ये बाहर ही रख रखे हैं क्योंकि अभी बारिश वारिश का भी मौसम है, जब बारिश बिल्कुल चली जाएगी तब garden में लगाऊंगी। अगर आपको भी ऐसा गोल पत्थर मिल जाते हैं ना तो आप भी ज़रूर बनाइए, एक या दो जितने भी मिले। और मैं इन्हें ना रोड पे, हमारे रोड पे काम चल रहा था, गड्ढे हो रहे थे, तो गड्ढों में मोटे मोटे पत्थर पड़े थे। मैं वॉक के लिए जाती हूँ मॉर्निंग में, तो मुझे कहीं गोल गोल पत्थर दिखे और मैं उठा के ले आई। बल्कि जो मेरे साथ आंटी जाती है ना, वो पूछती कि क्या करोगी, मैं कहा कुछ बनाऊंगी। और एक दिन तो ऐसा हुआ कि मैंने उठा के आगे जाना था वो पर कहीं साइड में रख दिए कि वापस जब घर जाऊंगी तब उठा लूँगी। जब तक मैं वापस आई वो वहाँ से गायब मिले मेरे को। किसी ने झाड़ू लगाई होगी गेट पे अपने, किसी की वहाँ पे रख के गई थी मैं रैंप पे। उस दिन मुझे बड़ा दुख हुआ कि मैं उठा के लाई इतनी उससे <laughs> रिस्क भी लिया रोड पर से उठाने का। ऐसा लगता है ना कि पता नहीं क्या करेंगे, क्या उठा रहे हैं रोड से, तो थोड़ा सा हिचक भी हो रही थी, लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत करके उठा लिए। नेक्स्ट डे फिर मैं उठा के लेके आई कि नहीं मेरे को बनाने ही हैं, अपना garden सजाना ही है। और ये है पॉलिश, ये मैंने अपने इस पे लगाई ना, तो देखो ये थोड़ा सा इसने कलर छोड़ दिया है। जो पॉलिश लगाते हैं अगर वो मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे बताना कि ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ। या तो मेरा पेंट गिल्ला था ये, इस पर मैंने पॉलिश लगाई तो हल्का हल्का सा इसने ब्लैक कलर छोड़ दिया।
नहीं तो ये बने बड़े अच्छे हैं और बड़े ही प्यारे लग रहे हैं, क्यूट एकदम। तो आप भी ज़रूर बनाइए, अगर आपके पास पत्थर हैं तो उससे इस तरह का कुछ भी DIY ज़रूर करिए आप। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर लेना अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, सभी को राधे राधे।